So Hello Guys, Welcome to our channel और आज की इस वीडियो मैं आपको बताने वाला हूँ कि आप किस तरीके से WhatsApp पर blank message send कर सकते हो तो जैसा कि आप देख सकते हो यहाँ पर मैंने बहुत सारे blank messages यहाँ पर send कर रखें अल्रेडी तो यह मैंने कैसे कर रखें यह मैं आपको आगे बताऊंगा बट जब आप typing करने के लिए जाते हो और यहाँ पर जब तक आप कुछ note नहीं करोगे तब तक आपका जो send button है वो activate नहीं होगा तो यहाँ पर जब तक आप कुछ भी note नहीं करोगे तब तक यह activate ही नहीं होता है तो guys whatsapp पर कुछ इस तरीके से blank messages send करने के लिए आपको जो है चलना होगा अपने mobile के google के अंदर और यहाँ पर आपको search करना है blank message copy paste यह आपको इस तरीके से search कर लेना है जब आप इसको इस तरीके से search कर लोगे तो guys आप देख सकते हो जब अब यह दूसरा वाला देख सकते हो यहाँ पर आपके सामने empty character.com करके एक website आएगी इसके उपर आपको click कर लेना है जब आप इसके उपर click कर लोगे तो इसका interface कुछ इस तरीके से खुल जाएगा आपको नीचे के तरब जब आप इस तरीके से जाओगे और थोड़ा सा और नीचे जाओगे और थोड़ा सा और नीचे जाओगे और आपको थोड़ा सा और नीचे जाना है और यहाँ पर आपको जो है नीचे जाने के बाद आप देख सकते हो यहाँ पर आपको select text का एक option आता है जब आप copy कर लोगे इसको तो आपका ये जो option है ये copy हो जाएगा और copy होने के बाद अब जब आप WhatsApp में दुबारा से जाओगे और WhatsApp में दुबारा से जाने के बाद जब आप किसी को यहाँ पर message भेजोगे तो आपको यहाँ पर message लिखने की कोई जरूरत नहीं है आप जो copy किये होगे आप उसी को आपको यहाँ पर paste कर देना है और guys जब आप यहाँ पर इस तरीके से पेश्ट कर दोगे तो आप देख सकते हो यहाँ पर इस तरीके से आपके blank messages जो है यहाँ पर activate हो जाएंगे और आ messages send कर सकते हो